जय हो दोस्तों, चित्रकूट में एक जगह है सती अनुसुईया। आप लोग चित्रकूट गए होंगे, सती अनुसुईया देखा होगा, लेकिन सती अनुसुईया से थोड़ा आगे आगे चलकर एक पुराना हनुमान मंदिर है।
और क्या? और कम से कम 170 सीढ़ियां हमें ऊपर जाना है। सच्चाई ये है, कठिन है, लेकिन अगर आएंगे तो मुझे पूरा भरोसा है हनुमान जी आपको जरूर कुछ ना कुछ।
इस यात्रा में हमारे साथ हमारे दो साथी सत्यदेव यादव और डॉक्टर अनुज मिश्रा भी थे। ऊंचाई थोड़ी ज़्यादा थी, ऊपर पहुंचने तक सांस फूल गया, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन हनुमान जी का ये स्थान देखने की और अपने दर्शकों को दिखाने की जो चाह थी, उसके ऊपर ये थकावट निसंदेह भारी नहीं पड़ पा रही थी। हम थोड़ा और आगे पहुंचे तो हमें कुछ पुरातन अवशेष दिखाई दिए।
चित्रकूट बहुत बार आए होंगे, लेकिन मुझे ऐसा लगता है यहाँ नीचे की भीड़ देखने के बाद और यहाँ पर सन्नाटा देखने के बाद ऐसा लगता है कि आप में से अधिकांश लोग कभी इधर नहीं आए होंगे। ये जो क्षेत्र है पूरा, यहाँ से आप ये देख पा रहे होंगे, छोटा सा मंदिर भी बना है, ये छोटे-छोटे कमरे दिख रहे होंगे। ये पहाड़ी का वो क्षेत्र है जहाँ कभी अत्रि मुनि अपने शिष्यों को शिक्षित किया करते थे। और यहाँ एक हनुमान मंदिर है जिसे सिद्ध हनुमान कहा जाता है। और ये कहा जाता है कि यहाँ एक बाबा दास जी आए, उन्होंने हनुमान जी की की उन साक्षात्कार हनुमान जी से उनका हुआ करता था, बात किया करते थे। हनुमान जी के वरदान से उन्हें सब कुछ प्राप्त हुआ और उसके बाद ही यहाँ तक आने के लिए सीढ़ियाँ बनाई गईं। चूँकि अत्रि ऋषि जब रहे होंगे, वो सतयुग का समय रहा, समझ सकते हैं कितना लंबा वक्त गुजर गया है। लेकिन ये पहाड़ और यहाँ की कंदराएं ये सिद्ध करते हैं कि निसंदेह जो भी मुझे बताया गया है वो सत्य है।
थोड़ा और आगे चलने पर हमें लोगों के द्वारा बनाए गए कुछ मंदिर जैसे अवशेष दिखे, जिस स्थान को कहा जाता है कि यहाँ बाबा जी ने बैठकर तपस्या की थी। फिर हमारे साथ एक ऐसा चमत्कार हुआ जिसे आपको बताए बिना नहीं रह सकता।
यहाँ सिद्ध हनुमान जी की उन्हें प्राप्ति हुई थी, जो मैंने अभी बताया था आपको। और अभी मैंने एक ऐसा चमत्कार देखा जो मतलब अपनी आंखों से देखा है। एक हमारे साथी हैं, यहाँ आए और हमसे कहा चमत्कार दिखाता हूँ, हवा नहीं चल रही। मैंने कहा नहीं चल रही। इन्होंने, जरा इधर आ जाइए, कैमरे के सामने आइए, द्विवेदी जी बैठिए।
जय हनुमान जी।
कैसे आपने हवा चलाई जरा बताएं। मैं महसूस कर पा रहा हूं, अब तक मैं पसीने से भीगा हुआ था, अब भी भीगा हूं, लेकिन हवा महसूस कर पा रहा हूं, बताएं।
एक्चुअल में हुआ क्या कि जब वो नीचे थे तो थोड़ी हवा चल रही थी, अभी जब ऊपर चढ़ के आए तो एक पत्ती भी नहीं डुल रही थी।
मैंने देखा।
तो हमको अचानक से लगा यार नहीं चल रही और इतनी ज़्यादा गर्मी में है, अब कैसे यहाँ का आनंद आए। तो जो अंदर से एक सुमिरन हुआ हनुमान जी का और सुन रखा है कि सिद्ध स्थान है, तो वही सोच करके जैसे हमने दिखा दो हवा दिखा दो आप पत्तियाँ देखो, अभी हम चर्चा कर रहे हैं पत्तियाँ डुल रही हैं, आप साक्षात है, मतलब थोड़ी देर पहले कुछ भी नहीं था यहाँ पे। फिर मैंने कहा पवन पुत्र हनुमान जी महाराज चला दो, साथी हमारे उन्हीं उनसे ही मैंने कहा कि देखो हवा चलेगी क्या।
इनसे भी बात करता हूँ जरा, आप लोग भी मेरे साथ आए, हमारे साथी, हमारी टीम के मेंबर हैं ये तो। आप, आप अपना अनुभव बताएं, जल्दी से आ जाएं।
जी बिल्कुल, ये सत्य बात कही है दुबे जी ने कि जब हम यहाँ आए थे तो पत्ती हिल नहीं रही थी और अभी इन्होंने बाबा जी का सुमरन किया और अपने हृदय से उनसे कहा कि हम लोग गर्मी से परेशान हैं, कुछ हवा का प्रबंध कर दिया जाए। और अंदर से दो बार कहा और हवा इतनी तेज हम लोगों को लगने लगी कि दिल खुश हो गया।
जैसे हल्की हल्की पत्तियाँ डोली वैसे ही क्या कहते हैं, मैंने कहा देखो देखो पत्तियाँ डोल रही हैं। फिर मुझे लगा कि अब देखो और नाम लेते हैं और नाम लेते हैं, तब तक आप भी चल के आ गए थे। तो वैसे अचानक से जैसे हनुमान जी का सुमिरन हुआ, प्रणाम किया महाराज जी को, और तेज़ तेज़ हवा चलने लगी और बढ़िया अच्छा लगा। पिछली बार भी जब मैं यहाँ आया था इस जगह पर, जब आया था तो मुंह सूखने लगा था, तो मैंने आपसे याद होगा थोड़ी देर पहले कहा भी था कि बोतल ले लिया जाए पानी का, <laughs> क्योंकि पिछली बार हम पानी लेकर के नहीं आए थे।
जी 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 जी। <laughs> जी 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 बहुत अच्छा है।
तो वो हुआ ऐसा।
तो मैं केवल इतना कहना चाहूँगा अपने दर्शकों से, यदि आपकी कोई मनोकामना है जिसे आप पूर्ण करना चाहते हैं तो पूर्ण दृढ़ विश्वास के साथ आप यहाँ आइए और मैं आपको भरोसा देता हूँ हनुमान जी महाराज यहाँ सिद्ध इतने हैं कि आपकी वो मनोकामना पूर्ण होगी। शर्त यह है कि वो जायज मांग होनी चाहिए। जय हो।
इसके बाद हमने भी उन हनुमान जी के दर्शन किए। जो हमारे मन की मन्नत थी वो भी उनके सामने रखी, दंडवत प्रणाम किया और हमारा कारवां आगे बढ़ गया। और हमें जैसा कि आपको पता है वापस आना था, हमने अपनी वापसी की यात्रा शुरू कर दी। आशा है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना कतई ना भूलें। जय हो।